Hello and welcome everyone, welcome to agriculture Adda247। आपका बहुत बहुत स्वागत है agriculture Adda247 के इस ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पर। जैसा कि आपको पता है कि हम आपको कुछ Foundation Classes दे रहे हैं जिसमें कि आपके कुछ कॉन्सेप्ट क्लियर हो, आपको पता लग जाए कि भाई इन सब्जेक्ट का मतलब क्या होता है। उसी क्रम में मैंने आपको दो सब्जेक्ट, दो क्लासेस हॉर्टिकल्चर की दी थी, जाके चेक करना कि हॉर्टिकल्चर का मतलब क्या होता है, ब्रांचेस क्या होती हैं उसकी, फ्रूट और वेजिटेबल की इंपॉर्टेंस क्या होती है, विटामिन, मिनरल, कार्बोहाइड्रेट, इनके बारे में आपको एक आइडिया दिया था। बहुत इंपॉर्टेंट क्लासेस थी, जाके चेक कर लेना, यही फाउंडेशन में आपको मिल जाएगी। एक और बात है, आज सर पैर लड़खड़ा गए, क्यों? क्योंकि आज हमारा एक नया सब्जेक्ट है, वह है खरपतवार विज्ञान यानी कि weed science. बहुत बेहतरीन तरीके से लेक्चर को देखेंगे, पेशेंस बनाइएगा ताकि पेशेंस से इस क्लास को आप देख सकें, ठीक है। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा जिससे कि आपको हर एक अपडेट टाइम पर मिले, और साथ ही साथ डिस्क्रिप्शन से हमारे ऐप को डाउनलोड कर लीजिएगा। वहाँ पर एक कम्युनिटी है horticulture by Akash sir, doubt rooms वगैरह भी हैं, वहाँ जाके आप उसको फॉलो करिएगा, कम्युनिटी को फॉलो करिएगा। और डेली जो है हमसे रात को 8 बजे मेरी एक स्पेशल क्लास होती है, उसमें मिलिएगा। चलिए शुरुआत करते हैं। वीड का मतलब क्या होता है और weed science पढ़ते क्यों है? वीड का मतलब होता है कि कोई भी मान लीजिए अनवांटेड प्लांट है जिसकी जहां जरूरत ही नहीं है, और वो अनवांटेड अनडिजायरेबल प्लांट जो ग्रो कर गया है वो हमारा क्या कहलाता है? खरपतवार कहलाता है। क्या कहलाता है? वीड कहलाता है। अब जब भी हम वीड की बात करते हैं कि हमारे मन में आता है ठीक है अनवांटेड है, अनडिजायरेबल है, वो वीड है, लेकिन एक और बात दिमाग में आती है कि वो इकोनॉमिक डैमेज कर रहा हो। अगर जैसे मान लीजिए आप देखते हैं कि कोई लॉन है या आपके घर के सामने कोई छोटा सा खाली एरिया, वहां घास उगी हुई है, एक तरीके से वीड है पर आपको कोई भी नुकसान नहीं कर पा, पा रहा है, ठीक है, वो हो या ना हो हमें कोई जरूरत नहीं पड़ता है। तो एक तरीके से अगर आप उसकी सब्जी, मान लीजिए आपके घर के सामने बथुआ लग गया और बथुए की आप सब्जी काट काट के आराम से खा रहे हो, अब बथुआ आप पढ़ के आए हो कि फर्जी बथुआ वीड है, ठीक है, और वो सब्जी खा रहे हो, तो वो ऐसी कंडीशन में आपके लिए वीड नहीं होगा, ऐसी कंडीशन में आपके लिए यूजफुल होगा। लेकिन अगर वो इनडायरेक्टली कभी ना कभी आपको इकोनॉमिक डैमेज दे रहा होगा तो वो आपके लिए वीड हो जाएगा। तो मन में ये भी आता है कि गेहूं, धान, मक्का, क्या ये सब क्रॉप होती है, कभी ये वीड हो सकते हैं? तो बिल्कुल बेटा ये वीड हो सकते हैं। कैसे हो सकते हैं हम लेक्चरों में, इन लेक्चर आने वाले में चर्चा करते रहेंगे, या हमारे जो आगाज 4.0 पेड बैच है उसमें भी चर्चा करेंगे। तो वीड का मतलब क्या है? कोई भी अनडिजायरेबल अनवांटेड प्लांट जो कि हमको इकोनॉमिक डैमेज कर रहा है वो क्या कहलाता है? वीड कहलाता है। तो जैसे ही बात करते हैं तो हमारे मन में आता है कि सर ठीक है वीड को हम पहचान लिए हैं, पर वीड के पिताजी कौन है? भाई वीड के पिताजी कौन है? वो है जेथ्रो टुल साहब। इन्हें बोलते हैं फादर ऑफ वीड, खरपतवार के जनक, है ना। और इन्होंने एक किताब लिखी थी, उस किताब का नाम क्या था? Horse hoeing husbandry.
उस किताब का नाम क्या है? हॉर्स होइंग हस्बेंड्री। वो जो हॉर्स होइंग हस्बेंड्री किताब लिखी थी वो किसने लिखी थी? वो लिखी थी आपके जेंथ्रो टुल साहब ने। और जो टर्म वीड दिया था सबसे जेंथ्रो टुल साहब ने दिया था। वीड की अगर बात करेंगे तो 1989 में, 1989 में इसका एक रिसर्च सेंटर बनता है, national research centre of wheat, NRC बनता है। और वो स्टेब्लिश होता है कहाँ पर? 1989 में जबलपुर में स्टेब्लिश होता है। तो जबलपुर में इसका सबसे पहला national research centre of wheat की स्थापना की गई थी। लेकिन इसका बार बार नाम चेंज होता रहा और इसका नाम जो है दो हज़ार चौदह, 2009 में एक बार चेंज हुआ और चेंज करके क्या रखा गया? Directorate of weed science research, directorate of weed science research इसका नाम परिवर्तित करके रखा गया। और उसके बाद 2014 में फिर से इसका नाम चेंज हुआ। पहले कुछ फैक्ट देख लेते हैं बाबू। 2014 में फिर से इसका नाम चेंज हो गया और अब इसका जो नाम रखा गया, ठीक है, वो रखा गया था बाबू आपका डायरेक्टरेट ऑफ वीड रिसर्च। तो directorate of weed science research अगर बोलता है तो कब नाम था? 2009 में था, ठीक है। डायरेक्टरेट ऑफ वीड रिसर्च अगर बोलता है 2014 में था और आपका 1989 में national research centre of weed की स्थापना की गई थी। इतनी बातें क्लियर हैं? बताओ, कमेंट में बताते रही ना बाद में जब ये वीडियो अपलोड हो, यहाँ सर जी चीजें समझ में आई। बहुत ध्यान से देखना, छोड़ने से पहले दो, दो चार बात समझ लेना, बड़ा बोरिंग सब्जेक्ट है, मजा आ जाएगा प्यार से बैठना। तो हमने देख लिया, ठीक है, ये हमारा हमारी कहानी क्लियर है। अब देखो हम क्या सीखते हैं कि भाई एक रिसर्च सेंटर और हमारे एग्जाम में आ सकता है, फिर हम करेक्टरिस्टिक्स में बढ़ते हैं। वो है Indian society of weed science. Indian society of weed science जो है, जिसकी 1965 में जिसकी स्थापना हुई थी, पर जब स्थापना हुई थी वो कहाँ हुई थी? हिसार में हुई थी। लेकिन बाद में जो एनआरसी बना था वो 1989 में जबलपुर में बना था, इसीलिए weed science का जो Indian society of weed science है इसको उठा के भी कहाँ फेंक दिया गया? जबलपुर में स्थापित कर दिया गया। तो इस समय जो Indian society of weed science है वो कहाँ पर है? जबलपुर में है। स्थापना हुई कहाँ थी? तो हिसार में हुई थी 1965 में। इतने तो आपके फैक्ट एग्जाम में बन ही सकते हैं। अब इसके बाद जब भी हम बात करते हैं तो हम लोग देखते हैं भाई साहब, हम लोग देखते हैं भाई साहब जो इसके मेन मेन करेक्टरिस्टिक्स है वो क्या क्या होते हैं। तो हमारे वीड के मेन करेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं कि most of the weed specially annual produce enormous quantity of seed. बहुतायत मात्रा में जो हमारे वीड होते हैं मुख्यतः एनुअल, वो भाई साहब बहुत अधिक मात्रा में क्या करते हैं, सीड का प्रोडक्शन कर लेते हैं। आपके मन में आएगा एनुअल बाइनियल क्या होता है सर, पता होगा सबको। एनुअल का मतलब क्या होता है कि भैया जी हमने क्या सीखा था, एनुअल और बाइनियल का मतलब कि जब कोई वीड या जो कोई भी प्लांट एक साल के अंदर अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट कर लेता है उसे हम एनुअल बोल देते हैं। जो एक से ज्यादा साल में कंप्लीट करता है, दो साल में कंप्लीट करता है, उसे बाइनियल बोल देते हैं। और जो दो से ज्यादा साल में कंप्लीट करता है उसे क्या बोलते हैं, पेरेनियल बोल देते हैं।
लेकिन भाई लाइफ साइकिल का मतलब क्या होता है सर? भाई बेसिक फाउंडेशन पढ़ रहे हैं तो सब कुछ पता होना चाहिए। तो लाइफ साइकिल का मतलब होता है कि भाई सीड टू सीड, जैसे आप इस दुनिया में आए थे, जिस दिन आपकी प्रोजनी इस दुनिया में आ जाएगी, आपका इस दुनिया में आने का कर्तव्य पूरा हो गया, आपकी लाइफ साइकिल कंप्लीट हो गई। तो वीड की लाइफ साइकिल अगर वो एक साल के अंदर अपने बाबू को इस दुनिया में ले आ रहा है तो उसे बोलेंगे एनुअल, दो साल के अंदर ले आ पा रहा तो बाइनियल, और दो से ज्यादा साल लगा तो उसे बोलेंगे पेरेनियल। बहुत सिंपल है। वीड की एक और खासियत होती है कि भाई साहब ये एडवर्स क्लाइमेट कंडीशन में इजीली अडॉप्ट कर सकता है। किसी भी जब क्लाइमेट जब चेंज होती है तो वीड बहुत इजीली सर्वाइव कर सकता है, और साथ ही साथ जैसा मॉइस्चर है उस मॉइस्चर में अपने आप को ग्रो कर सकता है। सामान्यतः जो हमारे वीड होते हैं इनकी जो रूट्स होती है वो ज्यादा गहराई तक जाती है, डीप रूटेड होती है, जिससे कि हमें बहुत ज्यादा इन वीड्स को स्ट्रगल नहीं करना पड़ता है। किसके लिए? न्यूट्रिशन के लिए, मॉइस्चर के लिए। कुछ और पॉइंट अगर देखेंगे तो वीड के जो सीड होते हैं बहुत लंबे समय तक वाइबल रहते हैं, इनके अंदर कैपेसिटी होती है, इनके अंदर ओज होती है नए प्लांट को जनरेट करने की। सामान्यतः अगर कोई प्लांट है, कोई वीड है, कोई भी प्लांट का सीड है, वो आपने डाल दिया, डालने के बाद वो कुछ टाइम के लिए सर्वाइव किया और फिर खराब हो गया, तो वो तो वाइबल नहीं है। पर वीड के सीड सालों सालों पड़े रहते हैं, जैसे ही फेवरेबल क्लाइमेटिक कंडीशन मिलती है ये इजीली क्या कर लेते हैं, ग्रो हो जाते हैं, इजीली ग्रो हो जाते हैं। तो ये क्या है? ये इसकी वीड की खासियत है, सिंपल सी बात। इनके अलावा एक पॉइंट लिखा है कि वीड के अंदर इवेसिवनेस होता है। इवेसिवनेस क्या होता है भाई साहब, आप एक बात बताना, एक इवेसिवनेस एक प्रोटेक्टिव प्रॉपर्टी ही है। प्रोटेक्टिव प्रॉपर्टी कैसे है सर? जैसे मान लीजिए कोई वीड है जिसके होते कांटे निकले हुए हैं तो उसे कोई नहीं हार्म करेगा। कोई वीड है जो अपने अंदर से क्या निकला, कोई ऐसा ऐसा सिक्रीशन निकाल रहा है जिससे लोग दूर भागते रहते हैं, तो उसे कोई हार्म नहीं करेगा। तो ये बहुत से वीड के अंदर ऐसी इवेसिवनेस क्वालिटी होती है जिससे कि हम बहुत से लोग या बहुत से कोई भी जानवर वगैरह उसे खाते ही नहीं है, तो वो सुरक्षित रहता है, इसलिए वीड हमारे आगे है। तो वीड के लक्षण क्या थे आप पढ़ देते हैं धीरे धीरे। Most of the weed specially annual produce enormous quantity of seed. बहुतायत मात्रा में हमारे जो वीड होते हैं, खरपतवार होते हैं, वो आपकी सीड की क्वालिटी को बढ़ा देते हैं, या मतलब इनके अंदर के आ, बहुत अधिक सीड का प्रोडक्शन होता है। एमरंथस में सबसे ज्यादा होता है। Weed have the capacity to withstand the adverse condition in the field because they can modify their seed production and growth according to the availability of moisture and temperature. तो अब मॉइस्चर और टेम्परेचर के हिसाब से ये अपने अंदर की जो एबिलिटी होती है, जो अपने अंदर एडवर्स क्लाइमेट को कंडीशन को अडाप्ट करने की जो पोटेंशियल होता है, वो आराम से ये सर्वाइव करते रहते हैं। Weed seed remain viable several time, ठीक है। इवेसिवनेस ऑफ वीड देख लिया हमने। अब हम लोग धीरे धीरे इससे कुछ ना कुछ कॉन्सेप्ट की तरफ बढ़ते हैं। बहुत ध्यान से बैठना, आने वाले अगर 10 मिनट आप रुक गए तो आपको मजा आ जाएगा। 10 मिनट सिर्फ। पहला होता है वीड परसिस्टेंट। क्या होता है भाई परसिस्टेंट? अभी आपने पढ़ा, मतलब परसिस्टेंट का मतलब होता है कि जो एडवर्स क्लाइमेट कंडीशन थी, जो नया नया इन्वायरमेंट था, उस नए नए इन्वायरमेंट में अपने आप को अडाप्ट करने का जो पोटेंशियल है, नए एनवायरनमेंट में अपने आप को अडाप्ट करने का जो पोटेंशियल है वो पोटेंशियल क्या कहलाता है? वो पोटेंशियल कहलाता है वीड परसिस्टेंट। तो adapting potential of weed that enable into survive in a new environment और एग्जिस्टिंग एनवायरनमेंट। जब उसमें कोई भी नए एनवायरनमेंट में किसी चीज को जब अडाप्ट करना होता है तो अडाप्ट करने की जितनी उसमें शक्ति होती है उस शक्ति को क्या बोलते हैं? वीड परसिस्टेंट बोल देते हैं। दूसरा इसमें कॉन्सेप्ट आता है वीड सक्सेशन। भाई परसिस्टेंट तो क्लियर हो गया कि वीड के अंदर एडवर्स क्लाइमेट कंडीशन को अडाप्ट करने का जो पोटेंशियल है वो परसिस्टेंट होता है, परसिस्टेंट जनरली वीड में ज्यादा होता है। दूसरा होता है वीड सक्सेशन क्या है। अब इसको मैं और एग्जांपल से समझाऊंगा। मान लीजिए दो दोस्त से अच्छे तरीके से रह रहे थे और उन दोस्तों के बीच में कोई तीसरा आ गया। अब जैसे ही जब कोई तीसरा आया, तीसरे आने से क्या हुआ, अब उनका आपस में एक दूसरे के लिए व्यवहार बदल गया, उनका आपस में व्यवहार बदल गया। जब व्यवहार बदल गया तो उसे हम क्या बोल देंगे, उसे हम बोल देंगे कि ये क्या है, अब यार तुम पहले जैसे नहीं रहे, don't interfere my personal life, ये क्या है, ये सक्सेशन है। तो वीड सक्सेशन क्या है, कोई भी एक ऐसी प्रोसेस, कोई भी ऐसी फिनोमिना जब जो है कोई भी नया हैबिटेट आता है और नए हैबिटेट के आने से उन दो वीड के, दो प्लांट की आपस की इकोलॉजी अब चेंज हो जाती है, तो उसे हम क्या बोलते हैं, वीड सक्सेशन बोल देते हैं। सर समझ में थोड़ा कम आया, कोई बात नहीं, आपको तरीका दिखाते हैं। यहाँ पर देखो, यहाँ पर बहुत बढ़िया एग्जाम्पल रखा हुआ है, ध्यान में देखना कि भाई साहब ये दो मान लीजिए अच्छे बहुत बढ़िया अपने वीड थे, इनकी लाइफ में कोई तीसरा हैबिटेट आ गया और इस तीसरे हैबिटेट के आने से क्या हुआ, इन दोनों की आपस की इकोलॉजी चेंज हो गई। अब ये प्राइमरी सेकेंडरी होता है, ये आगाज 4.0 बैच है, उसमें हम आपको पढ़ाएंगे, डोंट वरी, टेंशन ना लो। अभी कॉन्सेप्ट बेसिक क्लियर करो अपने। तो जब कोई दो हैबिटेट थे, इन दो हैबिटेट के बीच में कोई बीच में तीसरा हैबिटेट आ गया और इस तीसरे हैबिटेट के आने के इनकी आपस की इकोलॉजी चेंज हो गई, डिस्टर्ब हो गई, तो इसे क्या बोलेंगे, वीड सक्सेशन बोल देंगे। क्या बोलेंगे, वीड सक्सेशन। ऐसे नहीं आया, ऐसे देख लो, यहाँ देखो थोड़ा फनी तरीके से, यहाँ भी सेम है कि भाई साहब ये दो आराम से रह रहे थे जिंदगी में, फिर कितना खतरनाक वीड है ये, और इतने हैबिटेट के आने से इनकी आपस की इकोलॉजी डिस्टर्ब हो गई, चेंज हो गई। Condition known as weed succession. क्या बोलते हैं भैया, वीड सक्सेशन बोल देते हैं। आप पढ़ लेते हैं, लिखा है प्रोसेस और phenomena which weed ecology changed any time due to formation of new habitat और due to destruction of existing habitat. तो कोई भी ऐसी प्रोसेस, कोई भी ऐसी फिनोमिना, कोई भी ऐसी अवस्था जिससे कि क्या होता है, जिससे कि जो नया हैबिटेट होता है उसकी इकोलॉजी या उसका एनवायरनमेंट रिलेशनशिप चेंज हो जाता है, उसे हम क्या बोलते हैं, वीड सक्सेशन बोल देते हैं। तो वीड सक्सेशन का मतलब समझ में आ गया होगा आई थिंक। अब प्राइमरी सेक्शन क्या होता है, सेकेंडरी क्या होता है, ये आगे आपको पढ़ाएंगे थोड़ी डीप भी है इसके अंदर। अभी बेसिक कॉन्सेप्ट समझो, आज हम बीस पच्चीस बीस मिनट के अंदर आपको बेसिक चीजें बताएंगे, पार्ट टू भी जल्दी आएगा, डोंट वरी।
तो ये हमारी क्या हो गया, बीड सक्सेशन हो गया। तो हमें पता है बीड क्या होता है, ठीक है। बीड जो है कोई भी अनवांटेड अनडिजायरेबल प्लांट है। बीड के फादर कौन है, जेंथ्रोटूल है। हॉर्स होइंग हस्बेंड्री किताब उन्होंने लिखी थी, ठीक है। बीड के कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होते हैं हमने देख लिए। भाई कैरेक्टरिस्टिक में ये भी तो देखा भाई, परसिस्टेंट पावर ज्यादा है, इवेसिवनेस ज्यादा है, वाइबिलिटी ज्यादा है, क्रॉप की जो डेप्थ में जाने की कैपेसिटी ज्यादा है, ये सब बीड के अंदर ज्यादा होता है। सीड क्वांटिटी ज्यादा है प्रोडक्शन करने की, और बीड सक्सेशन भी देख लिया। अब भाई साहब बीड जो होते हैं ह्यूमन हेल्थ को कैसे कैसे नुकसान पहुंचाते हैं। जैसे कि कभी कभी क्या होता है, देखा होगा कि बीड से एक और नुकसान होता है कि भाई साहब फ्रेंसेरिया और पार्थेनियम दोनों से अस्थमा हो जाता है, पार्थेनियम से भी अस्थमा होता है, अस्थमा का हो जाता है। अब अस्थमा कैसे होता है मैं बताऊं जरा, अस्थमा कैसे होता है समझो। अगर बात करेंगे समझना प्यार से कि भाई साहब जो हमारा जैसे मान लीजिए जो जिनके सांस वांस अच्छे से नहीं आती है उन्हें कभी भी खेत में मत भेजना, क्योंकि जो पार्थेनियम होती है, फ्रेंसेरिया होती है, इसके फ्लावर जो होते हैं वो नाक में घुस जाएंगे, और नाक में घुस जाएंगे सांस नहीं पता लगा नीचे जगह डायरेक्ट ऊपर चले गए, तो अस्थमा का हो जाता है। फ्रेंसेरिया से भी अस्थमा काज होता है, पार्थेनियम से भी होता है, पार्थेनियम से डर्मेटाइटिस भी होता है। डर्मेटाइटिस पता क्या होता है भैया, बोला कि खान में एकदम पूरे हाथ जो है एकदम रेड रेड कलर के हो जाएंगे, खुजली कम होगी लेकिन हाथ एकदम रेड रेड हो जाएंगे, बहुत ज्यादा रेड, उसे बोलते हैं डर्मेटाइटिस, एलर्जी हो जाएगी हाथ में, वो भी कैसे होता है, पार्थेनियम से होता है। ईचिंग जो है खुजली पड़ती है, यूटेका से खुजली पड़ती है, और मलेरिया से भैया पिस्टिया जो है मलेरिया फैलाता है। आपके फर्जी है क्या मजाक कर रहे हो, पिस्टिया जो है ये मलेरिया कैसे फैला लेगा, मलेरिया तो मच्छर से फैलता है, बिल्कुल सही बात है, लेकिन ये भाई साहब नालायक है, क्या है, पाकिस्तान टाइप का है, रात को टेररिस्ट को जगा देता है, सुबह जाके वो सुबह सुबह दिन भर जगा देता है, रात को कहता जाओ जाके करो जाके, पता ही नहीं हम मोदी जी उड़ा देंगे, हैं मजाक। तो हमने क्या बोला, हमने बोला कि भैया जी कि जो पिस्टिया ये क्या करता है, ये दिन भर आराम से मच्छरों को अपने यहाँ रेजिडेंस प्रोवाइड करता है, आराम से वो लेटते सोते हैं, मच्छर खूब होते हैं पिस्टिया के ऊपर, और रात होते ही मच्छर जाते हैं खूब मलेरिया फैलाते हैं। तो पिस्तिया इसीलिए क्या बोलते हैं, पिस्तिया क्या करता है, मलेरिया कॉज करता है। क्या करता है, मलेरिया कॉज करता है। और एक होता है ड्रॉप्सी, ये आर्जीमोना मैक्सिकाना सत्यानाशी। अरे हुआ क्या था थोड़ा जान लो, हालांकि ये बैच के अंदर भी पढ़ाएंगे, यहाँ भी जान लो कि भैया जी दिल्ली में नाइनटीन नाइनटी नाइन, उन्नीस सौ निन्यानवे की बात है, उस समय क्या भैया आराम से वहाँ दिल्ली में कहाँ जाता, दिल्ली में हर एक चीज़ जो है अपने पंजाब से है, हरि आपके हरियाणा से, आपके राजस्थान, यहीं पे जाती है, यूपी जाती है, तो मस्टर्ड सब यहीं पे जाता है। तो हुआ क्या था कि भाई जो एक सरसों का एक खरपतवार होता है सत्यानाशी, ये एक तरीके से क्या है, एक तरीके से इसका ऑब्जेक्शनल बीड है। ऑब्जेक्शनल बीड क्या होता है आगे लेक्चर में आपको समझाएंगे भाई, जिनके सीड बिल्कुल एक जैसे होते हैं। तो अगर आप सरसों में अगर तुम ये सत्यानाशी मिला दो तो दोनों के सीड बिल्कुल एक जैसे होते हैं, आप, आप आसानी से उन्हें अलग नहीं कर सकते, ठीक है। तो वो वाली जो सरसों थी वो वहां पहुंच गई होगी दिल्ली में, अब वहां उनको तेल निकाल दिया गया, तेल निकाला गया तो, तो सरसों के तेल में जो है सत्यानाशी के बीज मिले हुए थे।
बिल्कुल एक जैसे थे, बाबू भी निकल गया तेल, बिल्कुल एक जैसे थे। तो हुआ क्या, जब उस तेल का सेवन लोगों ने किया तो उनको ड्रॉप्सी डिसऑर्डर हो गया, नी के नीचे गड्ढे आने लगे, आंखों के सामने धुंधला दिखाई देने लगा, आंखें बहुत कमजोर होने लगी, ठीक है, नी पर जो हमारा घुटना होता है वहां पर छल बहुत ज्यादा ना गड्ढे होने लगे, कमजोर कमजोरी आने लगी। तो ये सब समस्याएं क्या थी, ड्रॉप्सी काज कर रहा था। और ये मुख्यतः हुआ क्यों, क्योंकि सत्य हमारी जो सरसों थी उसमें मैक्सिकन पॉपी, आर्जीमोन मैक्सिकाना या फिर सत्यानाशी के सीड को आपस में मिक्सचर होकर उनका जूस निकल गया। तो अगर देखेंगे बीड क्या क्या ह्यूमन हेल्थ को नुकसान करते हैं, तो अस्थमा का नुकसान करते हैं, ठीक है, पार्थेनियम, ईचिंग, मलेरिया, ड्रॉप्सी, ये सभी समस्याएं जो है खरपतवारों की वजह से होती है। तो अभी तक समस्याओं की तो बात कर रहे हैं हम लोग, हमने ये भी देख लिया कि क्रॉप को नुकसान पहुंचा रहा है, हमने ये देखा कि ह्यूमन हेल्थ को भी नुकसान पहुंचा रहा है। और अगर हम लोग कुछ पॉइंट्स पर देखें, हाँ ये देखो, ये देखो, ये तुम्हारा क्या है, ये तुम्हारा वो है डर्मेटाइटिस। ये देखो ऐसा होता है डर्मेटाइटिस, भाई साहब बहुत खतरनाक होता है, पूरा डर्मेटाइटिस होता है इसे, ठीक है, ध्यान रखिएगा। अब देखो, अब यहाँ पर इस लास्ट बात बात करें, ये सिर्फ कॉन्सेप्ट है, इन कॉन्सेप्ट को सीखिए ताकि आपको पता लगे भाई जो बैचेस आप पढ़ रहे हैं उनमें क्या चीजें होती है, और यहाँ भी आप पढ़ रहे हो तो आपको कॉन्सेप्ट सीखने को मिले। अगले कॉन्सेप्ट पर बात है वो होता है बीड डोरमेंसी क्या होता है। अब बीड डोरमेंसी में सबसे पहले आती है कि डोरमेंसी का मतलब क्या है भाई, कंडीशन सुटेबल थी या और जैसे सुटेबल मिली है, मान लीजिए सुटेबल नहीं भी थी, उस समय भाई साहब क्या उसमें जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं हुआ। तो कंडीशन होने के बाद जब जर्मिनेशन स्टार्ट नहीं होता है उसे हम क्या होता है, सुसुप्तावस्था बोल देते हैं भाई, डोरमेंसी बोल देते हैं। अब भैया डोरमेंसी जो है तीन प्रकार की होती है, एक होती इनेट, एक होती इंड्यूस, एक होती इंफोर्स। अब भैया इनेट क्या होती है, ऐसी डोरमेंसी जो भैया जी जेनेटिकली कंट्रोल हो रही है, मतलब बाप के अंदर जो लक्षण था वो लल्ला में आ गया, जो लल्ला में था तो उसके लल्ला में आएगा, वो उसके लल्ला में आएगा, मतलब ऐसी डोरमेंसी जो कि जेनेटिक करेक्टर के द्वारा कंट्रोल्ड की जाती हो, उस प्रकार की डोरमेंसी को क्या बोलते हैं, इनेट डोरमेंसी बोल देते हैं। लिखा भी है, is a genetically controlled character and it is specified to the certain weed species. कुछ वीड स्पीसीज में ये मेनली देखी भी जाती है। दूसरी जो होती है वो होती है इंड्यूस्ड डोरमेंसी। इंड्यूस क्या होती है, इंड्यूस में क्या होती है कि मैं रास्ते से जा रहा था, भेल पूरी खा रहा था, अचानक से एक्सीडेंट हो गया, मामला खराब। मतलब मतलब यह है कि जब भाई साहब इन्वायरमेंट में सडन कोई चेंज आ जाता है, अचानक से जब इन्वायरमेंट में कोई चेंज आता है, कभी टेम्परेचर ऊपर नीचे हो गया, कभी कार्बन डाइऑक्साइड ऊपर नीचे हो गया, कभी जो है बाढ़ आ गई, जब इस वजह से जब कोई चेंज आता है और उस चेंज की होने की वजह से डोरमेंसी क्रिएट होती है, उस प्रकार की डोरमेंसी को बोलते हैं induced dormancy. Sudden physiological change under the impact of factor like soil temperature, increase carbon dioxide, low oxygen, water logging, इस प्रकार की जो समस्याएं होती है और इन समस्याओं की वजह से जो डोरमेंसी क्रिएट होती है उसे बोल देते हैं इंड्यूस्ड डोरमेंसी।
तो वो क्या होती है, वो कहलाती है इंड्यूस्ड डॉर्मेंसी। और तीसरी होती है इंफोर्स, जब किसी को आप उठने नहीं दोगे, उसकी खोपड़ी को जमीन के अंदर ज्यादा गहराई में डाल दोगे, जर्मिनेट ही नहीं हो पाएगा। जब किसी बीड को हम लोग सॉइल के अंदर डीपर प्लेसमेंट कर देते हैं, बहुत ज्यादा गहराई में डाल देते हैं, और जब गहराई में डाल देंगे तो वो नालायक बाहर निकल नहीं पाएगा, तो उसे हम क्या बोल देंगे, उसे हम इंफोर्स डॉर्मेंसी बोल देंगे। क्या बोलेंगे, इंफोर्स डॉर्मेंसी। तो हमने क्या देखा, डॉर्मेंसी क्या होती है, इनेट क्या होती है, इंड्यूस क्या होती है, इंफोर्स क्या होती है, विद एग्जांपल यहाँ लिखे हुए हैं, ठीक। तो ये भी चीजें आपकी क्लियर हो गई। तो इनेट क्या है, जेनेटिक करेक्टर द्वारा कंट्रोल होती है, इंड्यूस अचानक से चेंज आते हैं, इंफोर्स जो है वो आपके ड्यू टू डीप रिप्लेसमेंट। ये बहुत बेसिक चीजें हैं भाई, इसके अंदर की भी चीजें होती हैं, काफी चीजें डिटेल में होती है, कैरेक्टरिस्टिक्स में काफी चीजें होती हैं, परसिस्टेंट में सॉइल इन सब चीजें होती हैं, इनको हम आगे भी करवाएंगे, डोंट वरी, क्लियर है। तो ये बहुत 20 मिनट्स के बहुत मैं weed science के 20 मिनट्स के दो दो लेक्चर आपको दूंगा। ये बेसिक था, आगे सीधे आपका एडवांस आएगा, बीच की चीजें आपकी रहेंगी, गैप भी रहेगी, तो उनको प्रॉपर देखिएगा ताकि चीजें आपकी क्लियर रहे और आपको समझ में अगर आ गया हो कि weed science का मतलब क्या होता है, इसके कैरेक्टरिस्टिक्स कौन कौन से होते हैं, वीड जो है वो कितने आ, अभी टाइप आगे बढ़ाएंगे, ठीक है। बेसिक टर्मिनोलॉजी में वीड परसिस्टेंट क्या होता है, ठीक है। साथ ही साथ हमने ये भी देखा कि भैया जी डॉर्मेंसी का मतलब क्या होता है, ये बहुत बेसिक चीज है। अभी इसके पार्ट टू भी जरूर आएगा, जरूर देखना। बाकी किसी बच्चे को अगर बहुत जल्दी अच्छे तरीके से चीज़ों को कवर करना है तो बता दूं आपको सिंपली adda247 सर्च करना है, डिस्क्रिप्शन से ही सर्च करते ही आपको ऑल कोर्सेज में जाना है। ऑल कोर्सेज में आपको जाना है किसमें, एग्रीकल्चर में, वहां पर तमाम बैचेस चल रहे हैं। आपको IBPS AFO क्लिक करना है, यहाँ पर आगाज 4.0 बैच मिलेगा, पूरी weed science, पूरी एक्सटेंशन, पूरी एक्सटेंशन और weed science और हॉर्टिकल्चर। ये आपको बहुत क्रिस्टल और क्लियर तभी हो पाएगा जब आप इस बैच के अंदर इनरोल करेंगे। इनरोल करने के लिए आपको क्या करना है, आपको इस पर क्लिक करना है, वाई नाउ पे जाना है, 799 का दिखा रहा होगा। अभी क्या करिएगा, कूपन कोड अप्लाई कर सकते हैं, तो अभी आप कूपन कोड डालना वाई छह सौ बारह ए, वाई छह सौ बारह ए अप्लाई करना। अप्लाई करते ही छह सौ उनतालीस का पूरा बैच मिल जाएगा क्लियर क्रिस्टल तरीके से। ऐप डाउनलोड करोगे एक्स्ट्रा डिस्काउंट मिलेगा। यह आपका फाउंडेशन बैच है। अगर आप इस सब बैच उड़ान संकल्प यानी हर एक सब्जेक्ट को तैयार करना चाहते हो तो फाउंडेशन बैच के अंदर इनरोल कर सकते हो। 16 मई से स्टार्ट हुआ है। हाँ, अभी आप इस वीडियो को बाद में देखोगे तो उस समय के फाउंडेशन बैच में इनरोल करना। कूपन कोड उस समय भी सेम रहेगा, वो क्या रहेगा, वो रहेगा वाई छह सौ बारह ए। जैसे ही वाई छह सौ बारह ए अप्लाई किया टू नाइन नाइन का पूरा बैच मिल जाएगा, ठीक है। करंट के प्राइस देख करना। ऑल ओवर के लिए एग्रीकल्चर महापैक है। अगर आप ऑल ओवर तैयारी चाहते हो, किसी और हर एक एग्जाम को एक साथ टारगेट करना चाहते हो तो एग्रीकल्चर महापैक है, जिसमें आपको ई बुक्स टेस्ट सीरीज भी मिलेगी, ठीक है। आपको इसमें 500 घंटे की क्लासेस, पाँच सौ चौसठ ई बुक्स मिलेंगी, दो हज़ार तेरह, तेईस के आसपास ये आपको टेस्ट सीरीज मिलेंगी, ये सब चीज़ मिलेंगी। इनके लिए आपको क्या करना है, वाई छः सौ बारह ए अप्लाई करना है। अप्लाई करते ही छः हज़ार तीन सौ का पूरा वीडियो प्राप्त हो जाएगा, पूरा कोर्स प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। बुक्स वगैरह लेने के लिए, टेस्ट सीरीज लेने के लिए वाई छः सौ बारह एस अप्लाई करना है। बाकी ट्वेंटी मिनट्स का लेक्चर आपको कैसा लगा है बताइए कमेंट के अंदर जरूर, और आपको weed science और पढ़नी है तो बताइएगा, पार्ट टू जल्दी लाइए। अपना ख्याल रखिए, रात को आठ बजे डेली क्लास होती है लाइव, उसको अटेंड करना। जय हिंद।